Hello everyone, welcome to the Prod. The Prod की इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं JANUARY मंथ का PART 2। ये मेरी फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैं हिंदी लैंग्वेज का यूज़ करूँगा। और अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेज, प्रवासी भारतीय दिवस। प्रवासी भारतीय दिवस इंडिया में ऑब्जर्व किया जाता है 9 JANUARY को और इस बार इसकी थीम थी contributing to Atmanirbhar Bharat. Contributing to Atmanirbhar Bharat. World Hindi day. World Hindi day India में ऑब्जर्व किया जाता है 10 JANUARY को। क्यों? क्योंकि 10 JANUARY 1975 में, 10 JANUARY 1975 को हुई थी world Hindi conference. First world Hindi conference हुई थी कहाँ? नागपुर में। इसीलिए, अ, 10 JANUARY को वर्ल्ड हिंदी डे ऑब्जर्व किया जाता है। नेशनल यूथ डे ऑब्जर्व किया जाता है 12 JANUARY को। एंड, अ, इंडियन आर्मी अपना वेटरन्स डे ऑब्जर्व करती है 14 JANUARY को। 14 JANUARY को, अ, इंडियन आर्मी अपना वेटरन डे ऑब्जर्व करती है। और 14 JANUARY को बिल-, उससे बिल्कुल नेक्स्ट डे, अ, 15 JANUARY, 15 JANUARY को इंडियन आर्मी का होत-, अ, इंडियन आर्मी डे होता है। इंडियन आर्मी डे ऑब्जर्व किया जाता है, अ, 15 JANUARY को और ये इनका सेवेंटी थर्ड, अ, फॉर्मेशन डे था। ठीक है, अब हम शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस जो M C Q, M C Q की फॉर्मेट में है। The world's oldest known cave painting dating back to more than 45,000 years was recently discovered in which country? World की एक सबसे, अ, बहुत पुरानी 45,000 ईयर्स ओल्ड एक केव में कुछ पेंटिंग्स मिली हैं। ये किस देश में मिली है? ये मिली है ऑप्शन सी इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में जिसकी कैपिटल है जकार्ता और अब चेंज कर दी गई है इस, अ, जकार्ता को चेंज करके इसकी कैपिटल हो गई है ईस्ट कालीमंतन। ईस्ट कालीमंतन या फिर बोर्नियो, क्योंकि ये बोर्नियो आइलैंड पे है इसीलिए बोर्नियो भी हो सकती है। ठीक है जी। और इंडोनेशिया के साथ अपनी इंडिया की मिलिट्री एक करती है एक्सरसाइज जिसका नाम है समुद्र शक्ति। समुद्र शक्ति और एक है गरुड़ शक्ति। गरुड़ शक्ति, ये दो मिलिट्री एक्सरसाइजेज है जो इंडोनेशिया के साथ अपनी इंडिया की आर्मी करती है। ठीक है, और इंडोनेशिया में कुछ एक्टिव वॉल्केनोस भी हैं। इंडोनेशिया का एक वोल्केनो है जो रिसेंटली इरप्ट हुआ है, उसका नाम है माउंट इली लिवोटोलॉक। माउंट इली लिवोटोलॉक ये इंडोनेशिया का एक अपना माउ-, अ, वोल्केनो है जो इरप्ट हुआ है, अभी फटा है। Rin Samadhan Yojana is the scheme of which bank? ऋण समाधान योजना ये शुरू की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, option C State Bank of India. और इसमें क्या है, अगर कोई फार्मर पिछले दो सालों से अपना कोई भी लोन की इस इंस्टॉलमेंट को पे नहीं कर रहा तो, अ, बैंक उनको ऑप्शन देती है भी अगर आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट का सिर्फ ट्वेंटी परसेंट भर दो तो आपका हंड्रेड परसेंट लोन माफ़ कर दिया जाएगा। अगर किसी किसान ने पिछले दा-, दो सालों से, अ, कोई भी अपना जो लोन है उसकी प्रीमियम नहीं भरी तो बैंक उसको ऑप्शन देगी भी आप अगर अपने प्रिंसिपल का ट्वेंटी परसेंट पे कर दो तो आपका सारा लोन माफ़ कर दिया जाएगा। और ये स्टार्ट किया है हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट बैंक ने जिसका नाम है State Bank of India. Name the Indian who has been awarded the Order National du Merit और National Order for Merit of France. ये जो अवार्ड है जिसको हम नेशनल मेरिट ऑफ फ्रांस कहते हैं, ये किसको मिला है? ये मिला है रोहिणी गोडबोले को। Option D doctor Rohini Godbole. India's first air taxi was launched in which of the following cities? एक ये नई एयर टैक्सी शुरू हुई है, ये कौन सी, अ, सिटी में शुरू हुई है? जो फर्स्ट एयर टैक्सी है ये, अ, कनेक्ट करेगी, ये शुरू हुई है चंडीगढ़ से और ये कनेक्ट करेगी चंडीगढ़ को हिसार के साथ, चंडीगढ़ को हिसार के साथ कनेक्ट करेगी इंडिया की फर्स्ट एयर टैक्सी। और रिसेंटली अभी सेकंड भी शुरू हो जाएगी, ठीक है। जो सेकंड शुरू होगी वो कनेक्ट करेगी हिसार को देहरादून के साथ, हिसार को देहरादून के साथ कनेक्ट करेगी इंडिया की second, uh, air taxi. Pat Gelsinger has been appointed as the new chief executive officer of which company? जो पट गेलसिंगर हैं ये कौन सी कंपनी के सीईओ सेलेक्ट हुए हैं? और ये बने हैं इंटेल के सीईओ। इंटेल कंपनी के सीईओ बने हैं Pat Gelsinger. Who is the author of the book 10 Lessons for a Post-Pandemic World? जो ये बुक है 10 Lessons for a Post-Pandemic World, इसका ऑथर कौन है? ये है ऑप्शन सी फरीद ज़कारिया। और ये है कौन? ये है एक journalist in C N N. C N N में ये एक जर्नलिस्ट है। National Informatics Center and CBSE have jointly launched which software for 3D digital designs? 3D digital designs के लिए CBSE ने नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के साथ हाथ मिलाया और इस सॉफ्टवेयर का नाम है Collab CAD. Option C Collab CAD. Okay, और जो CBSE है इसके चेयरमैन कौन है? CBSE के चेयरमैन है मनोज आहूजा।
मनोज आहूजा। और सीबीएसई पार्टनरशिप भी कर रहा है गूगल के साथ। गूगल के साथ सीबीएसई की पार्टनरशिप हो रही है। They will train one million teachers. One million teachers को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे गूगल और सीबीएसई दोनों मिलकर। Indian Army has signed a contract worth twenty million dollars with ideaForge to procure a high altitude variant of which drone. जो हमारी इंडियन आर्मी है इन्होंने परचेज किए हैं कुछ ड्रोन्स जो है ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स के, और ख़रीदे किससे हैं? आइडिया फॉर्ज से। ठीक है जी, इस ड्रोन का नाम क्या है? इस ड्रोन का नाम है स्विच, ऑप्शन ए स्विच। और आ, आ, हमारे इंडिया के पास भी एक जो ड्रोन है वो है डेवलप किया है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ ने हमारे इंडिया का जो ड्रोन है वो डेवलप किया है और उस ड्रोन का नाम है Bharat, Bharat drone. Okay. IRDAI has set up a panel to examine availability of health insurance products. Who will be the chairman of this panel? IRDAI ने एक पैनल बनाया है जो ध्यान रखेगा कि उनके जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं उनकी अवेलेबिलिटी कैसी है और उसके चेयरमैन कौन बने हैं। उस पैनल के चेयरमैन बने हैं सुभाष चंद्र खुंटिया, ऑप्शन डी सुभाष चंद्र खुंटिया, जो खुद चेयरमैन है इरडई के। इरडई के chairman Subhash Chandra Khuntia. Who is the author of the book Unscripted Conversation of Life and Cinema? ये एक काफ़ी मशहूर बुक है Unscripted Conversation on Life and Cinema, और ये बुक है, आ, ये बुक के ऑथर हैं विधु विनोद चोपड़ा, बहुत ही मशहूर डायरेक्टर और producer Vidhu Vinod Chopra. What is the name of country's first indigenous machine pistol developed by DRDO? DRDO ने फर्स्ट टाइम एक मशीन पिस्टल बनाई है और उसका नाम क्या है? उसका नाम है आसमी, ऑप्शन ए आसमी। डीआरडीओ जिसके अपना चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी हैं अपना डीआरडीओ के चेयरमैन। एंड जो डीआरडीओ ने डीओ डीआरडीओ है इन्होंने एक और चीज़ बनाई है, उसका नाम है रक्षिता बाइक। रक्षिता बाइक। और ये रक्षिता बाइक एक तरह से एंबुलेंस की तरह काम करेगी। इसके पीछे एक सीट लगी हुई है जहाँ पे आप पेशेंट को एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हो। और ये बाइक है, ये इन्होंने जो डीआरडीओ है इन्होंने प्रोवाइड की है सीआरपीएफ को। What is the official brand mascot of Tata Power Delhi Distribution Limited? जो Tata Power Delhi Distribution Limited है उसका ब्रांड मैस्कॉट क्या है? ये है ऑप्शन डी रोशनी। रोशनी है टीपीडीडीएल का brand mascot. Which state has launched the Clean Bindu Sagar initiative? Clean Bindu Sagar initiative किसने शुरू किया है? यह है ओडिशा का। इसमें कर क्या रहे हैं ये? ये जो बिंदु सागर है इसकी सफाई होएगी और इसमें जो भी खर्चा आएगा पैसा कौन लगा रहा है इसको फंड, ये जो क्लीन बिंदु सागर इनिशिएटिव है इसको फंड कौन कर रहा है? It is funded by Indian Oil Corporation. Indian Oil Corporation इसको फंड कर रहा है। Which space agency has announced to launch its new flagship rocket H3 in 2021? 2021 में किस देश की स्पेस एजेंसी ने कहा है भी वो एक नया रॉकेट को लॉन्च करेंगे जिसका नाम है एच थ्री, और ये लॉन्च किया है जापान की स्पेस एजेंसी ने जिसका नाम है जाक्सा। ऑप्शन डी जाक्सा। और रिसेंटली जाक्सा का एक जो स्पेसक्राफ्ट है जिसका नाम है हायाबुसा टू, हायाबुसा टू वो गया था एक एस्ट्रॉयड पे और उसके लेके आया है वो सैंपल्स, कुछ सॉइल्स एंड पेबल्स के वो सैंपल लेके आया है। और आ, कौन से एस्ट्रॉयड पे गया था? वो गया था बिन्नू एस्ट्रॉयड पे, Bennu. What is the rank of India in Henley Passport Index 2021? 2021 के हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया का क्या रैंक है? इंडिया का रैंक है एटी फिफ्थ। इसे जो पासपोर्ट इंडेक्स होता है इसे इससे ही पता लगता है भी जो आ, कौन सी कंट्री का पासपोर्ट कितना पावरफुल है। और नंबर वन पे कौन है? नंबर वन पे है जापान। इसका मतलब अगर आपके पास जापान का पासपोर्ट है तो आप वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं 191 कंट्रीज़ में। 191 कंट्रीज़ में आप वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं अगर आपके पास है जापान का पासपोर्ट। सो इस जो ये जो इंडेक्स है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, इसमें जापान का रैंक है नंबर वन और इंडिया का है poor 85। The Union government has constituted an empowered committee for administration of COVID-19 vaccine under whose chairmanship? किस पर्सन की चेयरमैनशिप के अंडर यूनियन गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है जो ध्यान रखेगी कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है उसकी एडमिनिस्ट्रेशन का, और ये जो कमेटी है उसके चेयरमैन होंगे आर एस शर्मा।
Option A R S Sharma, ये पहले जो ट्राई है उसके चेयरमैन थे। Telecom regulatory authority of India के ये पहले चेयरमैन थे। और अब कौन है? अब टी आर ए आई के जो चेयरमैन है उनका नाम है P D Vaghela. P D Vaghela. As informed by Om Birla, the union government will start uh, which campaign in schools, colleges and universities across the country. जो ओम बिरला हैं लोकसभा के स्पीकर, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है कोटा, कोटा इन राजस्थान, इन्होंने एक कैंपेन शुरू किया है भी ये स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में, और इस कैंपेन का नाम है option D, know your constitution. Know your constitution. Ministry of Transport and Highway has decided to observe Road Safety Month from dash to dash in 2021. So Road Safety Month is observed from 18 January to 17 Feb of 2021. Who is the Minister for Transport and Highways? So India में ट्रांसपोर्ट और हाईवेज के मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर। नागपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी है नितिन गडकरी की, and he is the minister for transport and highways and MSME भी। एमएसएमई के भी मिनिस्टर नितिन गडकरी ही हैं। What is the name of KVIC manufactured eco-friendly non-toxic paint which was launched by Union Minister Nitin Gadkari? Nitin Gadkari ji ने एक पेंट है वो लॉन्च किया है, ये इको फ्रेंडली है, नॉन टॉक्सिक है, और इस पेंट का नाम है खादी प्राकृतिक paint. Option B, khadi Prakritik paint. और ये बना है काउ डंग से, काउ डंग से ये बना है, जो गऊ का गोबर होता है ये उसको इस्तेमाल करके बनाया गया है। ठीक है, जो के वी आई सी है इनके चेयरमैन कौन है? सो के वी आई सी के चेयरमैन है विनय कुमार सक्सेना। विनय कुमार सक्सेना। ओके, और जो के वी आई सी है इन्होंने एक अपना फुटवेयर ट्रेनिंग सेंटर खोला है, कहाँ? न्यू दिल्ली में।
Name the Indian origin who has been appointed as the president of United Nations COP26 Climate Change Conference by Britain. जो ब्रिटेन में कॉप 26 जो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस की मीटिंग होगी उसमें प्रेसिडेंट किसको चुना गया है? ये है option A Alok Sharma. Okay, और ये जो कॉप 26 की मीटिंग मीटिंग है ये हो कहाँ रही है? ब्रिटेन में। ब्रिटेन में कहाँ? स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड में भी कहाँ? ग्लासगो। ग्लासगो में होगी कॉप 26 की मीटिंग और इसके प्रेसिडेंट होंगे Alok Sharma. Who has taken over as the new chief of Central Industrial Security Force? CISF के न्यू चीफ कौन बने हैं? सो न्यू चीफ हैं Subodh Kumar Jaiswal. Option C Subodh Kumar Jaiswal is the new chief of Central Industrial Security Force. Okay, और एक हमारे पास हमारी आर्म्ड फोर्स है जिसका नाम है C R P F. C R P F और सी आर पी एफ के जो चीफ हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है A P Maheshwari. A P Maheshwari है सी आर पी एफ के चीफ का नाम। और जो बी एस एफ है जो हमारे बॉर्डर्स की सुरक्षा करता है पाकिस्तान और बांग्लादेश से, और उनके जो चीफ हैं या फिर जिस जो इनके डायरेक्टर जनरल हैं इनका नाम है Rakesh Asthana. Rakesh Asthana. J Venkatramu has been appointed as the managing director and CEO of which payment bank? J Venkatramu ये बने हैं इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के CEO, Indian post payment bank. और जो एयरटेल पेमेंट बैंक है, एयरटेल पेमेंट बैंक ये है इंडिया का फर्स्ट पेमेंट बैंक। जो एयरटेल पेमेंट बैंक है ये इंडिया का फर्स्ट पेमेंट बैंक खोला था। Vanadium, which is a high value metal used in strengthening ste- uh, steel and titanium, was found in which state recently? Vanadium जो एक धातु होती है ये अभी-अभी पाई गई है इंडिया की किसी स्टेट में। ये हेल्प करती है स्टील और टाइटेनियम को मजबूत करने में, और ये पाई गई है अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में एक है Dikshi hydro electric project, Dikshi hydro electric project, और ये है फुडुंगटू रिवर पे। फुडुंगटू रिवर पे है दीक्षी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है अरुणाचल प्रदेश का। Gujarat has recently launched a uh, their ninety first K nine Vajra T gun. ये आप देख सक-, देख सकते हैं जो, अ, के नाइन वज्र टी गन है। वैसे ये गन नहीं है, देखा जाए तो ये एक टैंक है और टैंक को हम जो आर्मी की लैंग्वेज है उसमें कहते हैं आर्टिलरी, ठीक है। The gun has been manufactured by which company? कौन सी कंपनी ने ये के नाइन वज्र टी गन बनाई है? और इसका आंसर आएगा, अ, option A, Larsen and Toubro. Larsen and Toubro. और ये बनी है गुजरात के हजीरा में, हजीरा जो सूरत में है वहाँ पे, अ, ये बनाई गई है। लार्सन और टुब्रो कंपनी ने ये बनाई है, ठीक है, ओके। और अपना ये जो गुजरात है, गुजरात में ही है एक, अ, statue of unity, statue of unity जो है केवड़िया में। और केवड़िया से लेकर, अ, अहमदाबाद तक एक चलाई गया, अ, एक चलाया गया है, अ, सी प्लेन। पहली बार एक सी प्लेन चलाया गया है जो चला है केवड़िया से लेके अहमदाबाद तक। और गुजरात में, अ, लगने जा रही है लिथियम की फर्स्ट एवर फैक्ट्री, लिथियम की फैक्ट्री, अ, रिफाइनरी लगने जा रही है गुजरात में। अभी इसकी जो जगह अभी कौन से डिस्ट्रिक्ट में लगेगी ये अभी, अ, फिक्स नहीं हुई है, लेकिन ये कंफर्म है भी ये जो लिथियम की रिफाइनरी है ये हंड्रेड परसेंट गुजरात में ही आएगी। और गुजरात में है वर्ल्ड का सबसे बड़ा ज़ू, वर्ल्ड का सबसे बड़ा ज़ू है, अ, अब बनेगा, अ, गुजरात में, और इसमें हेल्प करेगी गुजरात की सरकार को रिलायंस इंडस्ट्रीज़। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ गुजरात को हेल्प करेगी, अ, वर्ल्ड का सबसे बड़ा ज़ू बनाने में। Which municipal corporation of India has launched a period room initiative to promote menstrual hygiene in women? कौन सी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने, कौन सी सिटी की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने एक पीरियड रूम शुरू किया है जो हेल्प करेगा जो, अ, जो वुमेंस की, अ, वुमेंस को हाइजीनिक रहने में उनको हेल्प करेगा और उनकी हाइजीन को प्रमोट करेगा। अ, ये बनाया है, अ, महाराष्ट्र के थाने ने। थाने के म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने स्टार्ट किए हैं पीरियड रूम। वैसे अब देखा जाए तो पूरे इंडिया में इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं सरकार के द्वारा जो वुमेंस को हेल्प कर सके, जैसे कि पंजाब, पंजाब की गवर्नमेंट ने कहा है भी अब वो स्कूल और कॉलेज, कॉलेज गोइंग गर्ल्स को प्रोवाइड करेंगे free sanitary napkins. Okay. RBI, Reserve Bank of India, has constituted a advisory council under whose chairmanship to manage Payments Infrastructure Development Fund Scheme. ये जो एक स्कीम है जिसका नाम है payment infrastructure development fraud, uh, fund scheme, ये शुरू की है चेयर अपना आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, और इसके चेयरमैन बने हैं बीपी कानूनगो।
BP Kanungo ये डेप्यूटी गवर्नर है इन आरबीआई। ओके, और आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका नाम है Shaktikanta Das. Shaktikanta Das. Which state has announced to launch India's first solar electric RoRo service? India की first solar, solar electric RoRo service शुरू की जा रही है केरला में। ऑप्शन बी केरला में। और ये तो केरला है, Kerala in partnership with United Nations Women एक शुरू कर रहे हैं अपना इंडिया का first gender data hub. Gender data hub ये स्टार्ट किया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ केरला के द्वारा with association with United Nations Women. Which state has recently launched a portal called e-Dakhil? ई दाखिल ये एक पोर्टल है, ये किसने शुरू किया है? ये शुरू किया है, ये शुरू हुआ है by the government of Punjab. ये एक हिसाब से ऑनलाइन कंज्यूमर कोर्ट है। अगर कोई भी कंज्यूमर के साथ कोई फ्रॉड होता है और वो केस करना चाहता है तो by using this app e Dakhil वो ये अपनी जो फाइल है वो प्रेजेंट कर सकता है कोर्ट में। ओके, ये एक हिसाब से ऑनलाइन कंज्यूमर कोर्ट है जिसका नाम है ई दाखिल। कैप्टन अमरिंदर सिंह जी पंजाब में चीफ मिनिस्टर हैं और इन्होंने शुरू की थी कोरोना फतेह किट्स। कोरोना फतेह किट्स जिसमें जो प्रोवाइड की जा रही थी अपने कैप्टन अमरिंदर सिंह जी द्वारा, किनको प्रोवाइड की, की गई थी? जो भी पर्सन्स अलग अलग जगहों पे आइसोलेट किए गए थे इन दी लॉकडाउन, लॉकडाउन के द्वारा जो भी अलग अलग जगहों पे लोग आइसोलेट किए गए थे, चाहे वो होटल हो, चाहे वो अपने अपने घर में हो, चाहे हॉस्पिटल में हो। और उस किट में क्या था? उस किट में थी कुछ असेंशियल गुड्स, कुछ मेडिसिन्स, कुछ स्टडी मटेरियल। सो और ये चीज़ शुरू हुई थी uh, पंजाब में, पंजाब के सीएम द्वारा। Which state has launched a Brahman Sarthi scheme to provide free bus services to women and senior citizens? Senior citizens और वुमेन्स को फ्री बस सर्विसेज प्रोवाइड करवाई हैं असम ने। और किस स्कीम के अंडर ये शुरू है? ब्राह्मण सारथी। ओके, और जो असम है, असम में ही आपको मिलेगा मानस नेशनल पार्क, मानस, नामेरी, ओरांग। इसमें ये, ये जो असम है वाइल्ड लाइफ में काफ़ी आगे है और इसका स्टेट एनिमल है rhinoceros, one horned rhino.
और असम में है काजीरंगा नेशनल पार्क और काजीरंगा नेशनल पार्क बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इस इंडियन राइनोसोरस के कारण, क्योंकि इंडियन राइनोसोरस पूरे इंडिया में सिर्फ काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। Which is the focus country of the fifty first International Film Festival of India? जो fifty first International Film Festival है इंडिया का, इसमें फोकस कंट्री कौन है? जो पहले तो ये देखो भी जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इंडिया का, ये हुआ था गोवा में, गोवा में ये हुआ है और इसमें जो फोकस कंट्री है वो है बांग्लादेश। ऑप्शन सी बांग्लादेश। शेख हसीना है बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर एंड जो शेख हसीना के फादर हैं शेख मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान जिनको फादर ऑफ बांग्लादेश भी कहा जाता है, इनके आ, इनकी बर्थ एनिवर्सरी पे 2020 में जो शेख मुजीबुर रहमान है इनकी हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी थी और इसको याद करने के लिए यूनेस्को ने यूनेस्को ने स्टार्ट किया है एक अवार्ड जिसका नाम है शेख मुजीबुर रहमान अवार्ड और ये दिया दिया जाता है in the field of creative economy. Creative economy creative economy के फील्ड में ये अवार्ड दिया दिया जाता है और शुरू हुआ है on the twenty hundred birth anniversary of Sheikh Mujibur Rahman. Sheikh Mujibur Rahman ने एक पार्टी शुरू की थी जिसका नाम है अवामी लीग और जो शेख हसीना है ये भी अवामी लीग से ही बिलोंग करती हैं। Which bank has launched a Shaurya salary account to provide banking services to army personnel? Army जो अपने आर्मी के जवान हैं उनके उनको जो सैलरी अकाउंट्स प्रोवाइड करने के लिए आ, कौन से बैंक ने शौर्य सैलरी अकाउंट शुरू किया है और ये शुरू किया है बंधन बैंक ने। ऑप्शन सी बंधन बैंक। अच्छा, जो शौर्य सैलरी अकाउंट है इसको शौर्य के जी सी कार्ड से कंफ्यूज नहीं करना। शौर्य के जी सी कार्ड ये स्टार्ट किए हैं H D F C bank ने। H D F C bank ने शुरू किए हैं शौर्य के जी सी कार्ड और शौर्य सैलरी अकाउंट शुरू किए हैं बंधन बैंक ने। A high level committee under whose chairmanship has been formed to commemorate the 125th birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. 2022 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125th बर्थ एनिवर्सरी है और उनका जो उनकी जो बर्थ एनिवर्सरी की सेलिब्रेशन है वो अच्छे से हो उसके लिए एक कमेटी बनी है और उस कमेटी के चेयरमैन होंगे खुद हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। खुद नरेंद्र मोदी जी उस कमेटी के चेयरमैन होंगे। और सिख रिलीजन के नाइन्थ गुरु गुरु तेग बहादुर जी। गुरु तेग बहादुर जी की जो फोर हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी है, उसके लिए भी एक कमेटी बनी थी और उसके चेयरमैन भी खुद नरेंद्र मोदी जी ही होंगे। ठीक है, जो 2022 है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट ईयर है because एक तो जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं इनकी बर्थ एनिवर्सरी को हो जाएंगे 125 years, 125th birth anniversary observe की जाएगी इन 2022, और इंडिया की इंडिपेंडेंस को हो जाएंगे 75 years, 75 years of independence of India and 125th birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. इन दो रीजंस के कारण जो 2022 है ये बहुत इंपॉर्टेंट ईयर बन जाता है। और कल कोलकाता में कोलकाता में बना है एक museum on Netaji Subhash Chandra Bose. India's first indoor ski park will come at which place? India का पहला जो इंडोर स्की पार्क होगा ये बना है हिमाचल प्रदेश के कुफरी में, ऑप्शन सी कुफरी में। और इंडिया में काफ़ी ऐसे पार्क्स हैं जो इंडियाज़ फर्स्ट हैं, वो भी देख लेते हैं। एक है इंडिया का first pollinator park, pollinator park ये बना है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में नैनीताल के हल्द्वानी डिस्ट्रिक्ट में, हल्द्वानी, हल्द्वानी में बना है इंडिया का फर्स्ट पॉलिनेटर पार्क। एक बना है आ, इंडिया का first lichen park, lichen park बना है नैनीताल में। एक है यहाँ पे green Ramayan park, green Ramayan park, और ये जो ग्रीन रामायण पार्क है ये भी है हल्द्वानी डिस्ट्रिक्ट में। State or Union Territory has launched a mobile application called Satark Nagrik. एक मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है सतर्क नागरिक। सतर्क का मतलब होता है एक्टिव और नागरिक होता है सिटीजन, सो ये बन गई एक्टिव सिटीजन। ये एक एप्लीकेशन है जो लॉन्च की है जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं श्री मनोज सिन्हा जी। मनोज सिन्हा है यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर। और यहाँ के दो डांस है जो काफ़ी पॉपुलर है, एक है रॉफ डांस, रॉफ डांस और एक है दमहल डांस, दमहल डांस। ये दोनों डांस काफ़ी पॉपुलर हैं जम्मू कश्मीर के। और जम्मू कश्मीर में खुलने जा रहा है इंडिया का first cannabis medicine centre, cannabis medicine centre of Jammu and Kashmir. ये इंडिया का पहला कैनाबिस मेडिसिन सेंटर होगा जो जम्मू कश्मीर में खुलेगा।
India's first fire park has been established in which of the following states? India का पहला फायर पार्क ये खुलेगा भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर में, और भुवनेश्वर है कैपिटल ऑफ ओडिशा। सो ओडिशा में खुलने जा रहा है इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क। और इसमें होगा क्या, इसमें है क्या भाई अगर कहीं फायर लग जाए तो आपको कैसे प्रिकॉशंस लेनी है और कैसे वहाँ से ऐ-, ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए अगर आप फायर में फंस जाओ तो वहाँ से कैसे निकलना है, ये सब, अ, इस पार्क में दर्शाया गया है। और, अ, जैसे, अ, छोटे बच्चों को साइंस सिटी वगैरह लेके जाते थे टूर पे, और अब इस पार्क में भी एज अ बच-, छोटे बच्चों को, अ, टूर की तरह यहाँ पे लेके आया जाया करेगा और उनको दिखाएंगे ये सब भाई ज-, फायर को प्रिक्योर कैसे किया जाता है। और ये, अ, जो ओडिशा है, ओडिशा ने एक पोर्टल भी शुरू किया है जिसका नाम है अग्नि क्षमा सेवा पोर्टल। अग्नि क्षमा सेवा पोर्टल। और अग्निशामक सेवा पोर्टल के और इनके जैसे ही जो, अ, कुछ पोर्टल्स हैं जो और स्टेट्स ने भी शुरू किए हैं फायर सेफ्टी के रिगार्डिंग। एक है फायर सेफ्टी कंप्लायंस पोर्टल जो शुरू किया गुजरात ने, गुजरात ने शुरू किया है फायर सेफ्टी कंप्लायंस पोर्टल। और जो तमिलनाडु है इन्होंने एक एप्लीकेशन शुरू किया है जिसका नाम है दी, दी एप्लीकेशन है जो शुरू किया है, अ, तमिलनाडु ने। और इसमें क्या है, अगर आपको लग रहा है अभी कहीं, अ, फायर लगी हुई है तो आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करके जो, अ, फायर कंट्रोलिंग टीम है उनको अलर्ट कर सकते हैं। Cherry blossom Mao festival was held in which state? Cherry blossom Mao festival ये, अ, किस स्टेट का फेस्टिवल है? ये है मणिपुर स्टेट का फेस्टिवल, मणिपुर का। और ये जो माओ है, माओ एक प्लेस है मणिपुर में, ओके। और मणिपुर का एक पुलिस स्टेशन है जिसका नाम है नोंगमोक सेकमाई, नोंगमोक सेकमाई। और नोंगमोक सेकमाई पुलिस स्टेशन को मिला है बेस्ट पुलिस स्टेशन का अवार्ड, बेस्ट पुलिस स्टेशन का अवार्ड मिला है नोंगमोक सेकमाई पुलिस स्टेशन को जो है मणिपुर का। Which municipal corporation has recently launched the Thela Bank in the city? कौन सी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने शुरू किया है थैला बैंक अपने, अपनी सिटी में? और ये शुरू किया है लखनऊ ने। इसमें क्या है, जो थैला बैंक है इसमें जो वुमेन्स हैं वो थैला जो अपने कैरी बैग्स होते हैं वो बनाएंगी और उनको बेचेंगी, अ, at the rate of five rupees and twenty rupees, पाँच रुपये और बीस रुपये में ये थैले, अ, बेचे जाएंगे। और ये हेल्प करेंगे वुमेन की डेवलपमेंट को, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को ये एक पुश देंगे।
शुरू किया ये लखनऊ की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने और लखनऊ की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बन चुकी है इंडिया की नाइन्थ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जिन्होंने लॉन्च किए हैं अपने municipal bonds. Municipal bonds issue करने वाली बन चुकी है लखनऊ की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो बन चुकी है इंडिया की नाइन्थ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जिन्होंने म्यूनसिपल बॉन्ड्स इशू किए हैं। और first time in India municipal bonds issue किसने किए थे? बैंगलोर की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने in 1997। Bureau of Indian standards ये अपना फाउंडेशन डे सेलिब ऑब्जर्व करते हैं सिक्स JANUARY को और सिक्स JANUARY 2021 को इनके फाउंडेशन के कितने ईयर्स कंप्लीट हो गए। सो इन्होंने कंप्लीट के लिए कर लिए अपने 74 years. Bureau of Indian standards ने 74 ईयर्स कंप्लीट कर लिए सिक्स JANUARY 2021 को। Who has been appointed as the Chief Justice of Guwahati High Court? Guwahati High Court Assam की जो हाई कोर्ट है उसको गुवाहाटी हाई, हाई कोर्ट कहा जाता है और इसका चीफ जस्टिस किसको बनाया गया है? Chief justice of Guwahati high court है सुधांशु धुलिया, ऑप्शन बी सुधांशु धुलिया। और जो हिमा कोहली है, एक हिमा कोहली है जस्टिस हिमा कोहली, और ये बन चुकी हैं तेलंगाना की तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस। और ये अकेली एक पूरी इंडिया की जितनी भी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ हैं उनमें जितनी भी जो हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस है उसमें से हिमा कोहली सिर्फ एक मात्र ऐसी वुमेन है जो चीफ जस्टिस है, बाकी सारे मेल है, लेकिन सिर्फ हिमा कोहली जी एक ऐसी वुमेन है जो चीफ जस्टिस है तेलंगाना की। Okay, who is the author of the book Right Under Your Nose? Right Under Your Nose के ऑथर हैं G Giridharan, G Giridharan, R Giridharan, sorry R Giridharan, option B. और ये आरबीआई के ऑफिसर हैं, आरबीआई में ये ऑफिसर हैं। और जो उर्जित पटेल हैं अपने former, former governor of RBI, इन्होंने भी एक बुक लिखी है जिसका नाम है ओवरड्राफ्ट। काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है overdraft. Which company has launched a virtual breakout rooms feature? एक कौन सी कंपनी ने ये एक फीचर शुरू किया है जिसका नाम है वर्चुअल ब्रेकआउट रूम्स, और ये शुरू किया गया है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। ये और इस इसमें स्पेशल क्या है, जो वर्चुअल ब्रेकआउट रूम्स हैं इस ये एक हिसाब से मीटिंग करने के लिए, जैसे आपकी जूम ऐप होती है मीटिंग के लिए, ये भी मीटिंग के लिए एक फीचर शुरू किया है माइक्रोसॉफ्ट में। और माइक्रोसॉफ्ट ने अभी-अभी एक ट्राइबल लैंग्वेज को कन्वर्ट किया है जिसका नाम है गोंडी।
गोंडी एक ट्राइबल लैंग्वेज है जिसको अभी अभी ट्रांसलेट किया है माइक्रो के माइक्रोसॉफ्ट के ट्रांसलेटर ने। Virendra Kumar Paul has been appointed as ambassador of India to which country? Virendra Kumar Paul India के राजदूत हैं किस कंट्री में? ये है सोमालिया के। सोमालिया में इंडिया के राजदूत हैं वीरेंद्र कुमार पॉल। और कनाडा में आ, इंडिया के जो राजदूत हैं उनका नाम है अजय बिसरिया। अजय बिसरिया है आ, इंडिया के राजदूत कनाडा में। Who has become the first female match official in a men's test match? She was the fourth umpire in the third test between India and Australia. India और ऑस्ट्रेलिया में जो एक मैच हुआ था, ये फर्स्ट वुमेन है जो वहाँ थी फोर्थ एम्पायर। और इनका नाम क्या है? इनका नाम है क्लेयर पोलोसैक। क्लेयर पोलोसैक। और एक बार पहले भी 2019 में, टू थाउजेंड नाइनटीन में ये एक ओडीआई जो वनडे क्रिकेट होता है उसमें ये एम्पायर रह चुकी हैं। और जो 2019 में मैच था ये किन के बीच में था? ये था नाम्बिया का ओमान के साथ, ओमान विद नाम्बिया। इसमें भी ये पहले अ, अकेली ऐसी एक वुमेन है जो मेंस क्रिकेट में एम्पायर रह चुकी हैं और अब इन्होंने टेस्ट मैच में एम्पायरिंग की है as a fourth umpire. The Union government has decided to form a committee under whose chairmanship for protecting the language, culture and land of Ladakh. Culture, language और, अ, उन लद्दाख के लैंड को बचाने के लिए यूनियन गवर्नमेंट ने कौन सी कमेटी, एक कमेटी बनाई है जिसके चेयरमैन कौन है? उस कमेटी के चेयरमैन है G Krishna Reddy. Option B G Krishnan Reddy. ठीक है, और ये एक कमेटी के और भी चेयरमैन है। एक कमेटी बनाई गई थी जो अपलिफ्ट करेगी फ्रीडम फाइटर्स को। फ्रीडम फाइटर्स को अपलिफ्ट करने के लिए कमेटी बनाई गई थी और उसके जो चेयरमैन हैं वो भी हैं G Krishna Reddy. Which state has launched the Krishi Sanjeevani vans? जो कृषि, कृषि संजीवनी वैन्स हैं ये किसने स्टार्ट की हैं? कौन सी स्टेट ने स्टार्ट की हैं कृषि संजीवनी वैन्स? और ये इनिशिएटिव है, अ, कर्नाटका का। ऑप्शन डी कर्नाटका का कृषि संजीवनी वैन्स का इनिशिएटिव है। और इसमें ये करेंगे क्या? ये जो फार्मर्स के लिए शुरू हुई है, कृषि का मतलब फार्मर्स ही होता है, जो फार्मर्स हैं ये वैन्स उनके पास जाएंगी, उनके, उनकी जो फार्म की सॉइल है, वाटर है, उनकी टेस्टिंग करेगी और उनको बताएगी भी, अ, क्या-क्या मेजर्स वो ले सकते हैं ताकि जो उनका सॉइल और वाटर है उसकी जो क्वालिटी है, जो एफिशिएंसी है वो सबसे बहुत अच्छी हो जाए, ठीक है। उसके लिए ये कृषि संजीवनी वैन्स शुरू किया है कर्नाटका ने। और कर्नाटका ने अपने फार्मर्स के लिए शुरू किया है एक फ्रूट्स पोर्टल। फ्रूट्स ये एक पोर्टल है जो शुरू किया है कर्नाटका ने। सो, ये थी हमारी आज की JANUARY का पार्ट टू। बहुत ही जल्द मिलते हैं JANUARY के पार्ट थ्री में। Thanks for watching the prod.